नमस्कार and hello everyone, welcome back to the study wave YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कार्य यूनिट से। कार्य जो कि फिजिक्स की एक यूनिट है जिसे हम लोग वर्क भी कहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट तथा इसके न्यूमेरिकल और कुछ क्वेश्चन आंसर को हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सबसे पहले थोड़े से कॉन्सेप्ट्स के बारे में। तो देखिए वर्क क्या चीज़ होता है। वर्क तो बेसिकली फिजिक्स में वर्क किसे कहा जाता है? तो देखिए यहाँ पर वर्क उसे कहा जाता है जब हम किसी भी ऑब्जेक्ट में फोर्स लगाते हैं और ये यहाँ पर थोड़ा सा डिस्प्लेस हो जाता है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट आ जाती है, तो हम बोलेंगे कि यहाँ पर जो काम किया गया है। तो फोर्स की यानी वर्क की जो डेफिनेशन बनेगी या परिभाषा बनेगी वो होगी, वर्क जो होगा वो होगा हमारा फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो अब देखिए फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन और यहाँ पर देखिए डिस्प्लेसमेंट की यूनिट होती है मीटर। तो न्यूटन मीटर जो होती है वो एक्चुअली यूनिट होती है वर्क की, लेकिन इसे जूल वैज्ञानिक के सम्मान में हम इसे जूल भी कहते हैं। तो यहाँ तक कि आपको समझ में आ ही गया होगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर देखिए कि जब भी हम किसी वस्तु पे फोर्स लगाते हैं या किसी ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाते हैं और उसमें डिस्प्लेसमेंट होगा, अगर ये डिस्प्लेसमेंट एंगुलर हुआ तो वर्क क्या होगा? तो वर्क होगा हमारा एफ, और अगर यहाँ पे कोई एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है तो यहाँ पे होगा कॉस थीटा और यहाँ पे होगा डिस्प्लेसमेंट, जिसे हमने डेल एस से दर्शाया है। अब आपको यहाँ पर समझ नहीं आया होगा कि मतलब कई लोगों को ये कंफ्यूजन होगा कि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ। तो मान लीजिए कोई व्यक्ति, अगर मान लो कोई बच्चा एक गाड़ी को खींच रहा है, जैसे बचपन में हम ट्रक चलाते थे तो ट्रक के पहिए ऊपर हो जाएंगे और वो बच्चा ये हाथ में एक रस्सी को लेके खींचेगा, तो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से एक एंगल के साथ यहाँ पर आगे की तरफ वस्तु डिस्प्लेस हो रही है, विस्थापित हो रही है। तो यहाँ पर जो होगा एंगल होगा। इसलिए जब यहाँ हम इस तरह के सवाल सॉल्व करेंगे तो हम फार्मूला लगाएंगे एफ कॉस थीटा और यहाँ पे होगा डेल एस। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम समझ गए। दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात है वो जो समझने की है, जो वर्क होता है उसकी यूनिट होती है जूल, लेकिन वर्क यानी जो कार्य होता है वो बेसिकली देखिए वर्क और जो ऊर्जा होती है, एनर्जी होती है, इन दोनों की ही यूनिट जो समान होती है, दोनों ही जूल होता है। तो हम बोल सकते हैं वर्क और एनर्जी बराबर होगी। अब एनर्जी दो प्रकार की होती है, हम सबको पता है, एक होता है स्थिति के कारण स्थितिज ऊर्जा पोटेंशियल एनर्जी, और एक होता है काइनेटिक एनर्जी गति के कारण काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है one by two M V square, और पोटेंशियल एनर्जी स्थितिज ऊर्जा इसका फॉर्मूला होता है एम जी एच। होपफुली आप यहाँ तक के समझ में आए होंगे, आ, आ, समझ में आ गया होगा। तो यहाँ से हम न्यूमेरिकल अब सॉल्व करते हैं। तो चलिए पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
देखते हैं, निम्नलिखित में से किसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती? संवेग, विस्थापन, कार्य और बल। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा कार्य। कार्य में केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है। तो देखिए जिसमें दिशा नहीं होती है उसको हम अदिश राशि कहते हैं। तो देखिए कार्य जो होगा, वर्क जो है, एक अदिश राशि है। अब वर्क का जो फॉर्मूला होता है एफ इंटू में डेल एस या एफ इंटू यानी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है। फोर्स जो होता है ये भी सदिश होता है और डिस्प्लेसमेंट विस्थापन ये भी सदिश राशि होती है। तो याद रखिएगा दो सदिश राशियों का जो गुणा है या जो प्रोडक्ट है वो हमेशा एक अदिश राशि प्राप्त होता है। तो जो वर्क होगा वो एक हमारी अदिश राशि प्राप्त होगी। और अदिश राशि क्या होती है, जिसमें केवल परिमाण होता है यानी मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन यानी दिशा नहीं होती। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि निम्न में से कौन, निम्न निम्न में से कौन अधिक काम कर सकता है? एक घूमता हुआ पहिया, बंदूक की एक चलती हुई गोली, गतिशील पत्थर या एक उठाया हुआ हथौड़ा। तो देखिए अगर कार्य की ही बात करेंगे तो हम फॉर्मूला रखे देंगे यहाँ पे एफ डेल एस यानी कि फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब देखिए घूमता हुआ पहिया, बंदूक की एक चली हुई गोली और गतिशील पत्थर। देखिए यहाँ पे बंदूक से अगर गोली चली है तो ये बहुत दूर तक के जाएगी। तो यहाँ पर देखिए इसमें फोर्स भी है और इसमें डिस्प्लेसमेंट भी ज़्यादा है, तो जितना ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट होगा उतना अधिक कार्य होगा। तो सेकंड ऑप्शन ये इसका राइट ऑप्शन है, बंदूक की एक चलती हुई गोली। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, कार्य में ऑप्शन दिया है कोई दिशा नहीं होती, केवल परिमाण होता है। दिशा और परिमाण दोनों नहीं होते, दिशा और परिमाण दोनों होते हैं, केवल दिशा होती है और परिमाण नहीं। तो अब भी हम इसका पहले ही अपन ने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखा है, इसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती। तो ऑप्शन फर्स्ट होगा कोई दिशा नहीं होती, केवल परिमाण होता है। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करते हैं और क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, देखिए यहाँ से न्यूमेरिकल स्टार्ट हो गए हैं। तो देखिए 20 न्यूटन का एक बल एक वस्तु को 2 मीटर विस्थापित कर देता है, कर देता है 20 जूल कार्य करता है। अब यहाँ पे पूछा है बल और विस्थापन के बीच कोण कितना होगा, बल और विस्थापन के बीच कोण कितना होगा, सिंपल सी बात है। तो देखिए यहाँ पर, अब यहाँ पर बल, इसने पूछा है कि कोण, बेसिक सी, बेसिकली बात है कि कोण कितना होगा। तो देखिए अब पहले तो हम गिवन डेटा लिखते हैं, तो हमको पता है कि वर्क बराबर से होता है एफ कॉस थीटा और ये डेल एस, डेल एस विस्थापन। अब यहाँ पे देखिए 20 न्यूटन का बल बोला है, यानी बल जो है हमारे पास 20 न्यूटन है। उसके बाद है वस्तु कितने मीटर विस्थापित हो रही है, तो 2 मीटर वस्तु विस्थापित हो जा रही है, और साथ में यहाँ पर है 20 जूल कार्य है, तो ये 20 जूल का यहाँ पे आ गया है हमारे पास कार्य। ठीक है, अब यहाँ पे 20 जूल कार्य आ गया है और ये हमारे पास बचा है कॉस थीटा।
तो ये 20 जूल, तो ये आएगा 20 और ये वाली इधर आएगा तो ये 20। अब यहाँ पर देखिए ये बचा सिर्फ क्या है हमारे पास 2 और ये बच गया है कॉस थीटा। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा कट के 1 और ये हो गया 2 कॉस थीटा। तो आंसर लास्ट में ये 1, इधर ये 1 के नीचे आएगा 2 और ये हो जाएगा कॉस थीटा। अब कॉस थीटा की किस वैल्यू के लिए, कॉस थीटा की किस वैल्यू के लिए आंसर वन बाय टू होता है, तो हमको पता है कि कॉस सिक्सटी के लिए वैल्यू जो होती है वो वन बाय टू होती है। तो आंसर नंबर ए जो हमारा राइट आंसर होगा सिक्सटी डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक पोर्टर जमीन से 12 केजी सामान उठाता है और उसे जमीन से डेढ़ मीटर ऊपर सिर पर रखता है। सामान पर उसके द्वारा किए गए कार्य की गणना करें। सिंपल सा सवाल है और यहाँ पे जी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया है। अब यहाँ पर इसको इंटू में दिया है तो इसकी पावर माइनस टू है तो ये सही है। तो वर्क जो होता है, अब यहाँ पे फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। देखिए यहाँ पे बात क्या किया गया कि सिर पे रखता है वो व्यक्ति, है ना। तो यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा का हम कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे और स्थितिज ऊर्जा होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है mass into G into H, M into G into H, ठीक है। अब यहाँ पे लगा देते हैं तो इसका जो मास है वो 12 केजी का है गुणे में, उसे ज़मीन से कितने मीटर रखा है तो डेढ़ मीटर, और जी की वैल्यू 10 लेना है और यहाँ पर आएगा डेढ़ मीटर। अब यहाँ पे आएगा 1.5 है ना, तो ये हो जाएगा 120 गुणे में आ जाएगा हमारा 1.5। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो आएगा 180 और आंसर जो वर्क में है तो वर्क क्या होगी यूनिट जूल। तो ये answer option number C is the right answer. Question number six की तरफ जल्दी से चलते हैं और देखते हैं, यदि एक हवाई जहाज 4000 मीटर की दूरी तय करता है और उसके द्वारा किया गया कार्य 2000 जूल है, उसके द्वारा किया गया कार्य 20000 जूल है, सॉरी, और तो बल ज्ञात कीजिए। सिंपल सा सवाल है। देखिए बेसिकली करना क्या है आपको कि देखिए आपका वर्क बराबर से होता है फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट, और डिस्प्लेसमेंट फोर्स आपके पास है यानी वर्क जो है आपके पास वो है आपका बीस हज़ार और फोर्स जो है आपके पास है चार हज़ार, और यहाँ पे अपने को आ, सिंपल सा है, सॉरी आपके पास हवाई जहाज़ चार हज़ार मीटर है ना, तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो हो जाएगा चार हज़ार और यहाँ पे आपको फोर्स निकालना है, तो ये वाला इसके बटे में आएगा और ये हो जाएगा हमारा बीस हज़ार बटे ये आ जाएगा आपका चार हज़ार, तीन ज़ीरो से यहाँ पे आपके तीन जीरो कैंसिल और ये आ जाएगा पाँच बार कटेगा, तो आपका फोर्स जो होगा वो आएगा फाइव न्यूटन, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए यहाँ पे कौन सा है, option number A is the right answer. Question number seven की बात करें तो ज़मीन के ऊपर एक बिंदु पर किसी वस्तु की गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा को खालिस्तान द्वारा किए गए कार्य के रूप में परिभाषित किया जाता है। तो ऑप्शन ए है इसे गुरुत्वाकर्षण के विपरीत ज़मीन से ऊपर बिंदु पर उठाने पर, इस पर गुरुत्वाकर्षण बल लागू करने पर और इसे केंद्र पर रखने पर, इसे गुरुत्वाकर्षण के विपरीत ज़मीन पर रखने पर।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पर जो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा, देखिए हमको फिल इन the blank करना है तो ये होगा इसे गुरुत्वाकर्षण के विपरीत ज़मीन से उस बिंदु पर उठाने पर किए गए कार्य के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर एट्थ है, एक केजी की एक वस्तु को, एक केजी की एक वस्तु को 10 मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य होगा। ध्यान से सवाल को करते हैं। देखिए हमारे पास फॉर्मूला क्या होगा, अगर उठाया है तो W बराबर से वर्क बराबर से होगा M into G into H. अब मास कितना है वन के जी, जी की वैल्यू है नाइन पॉइंट एट और एच कितना है दस। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो हमारा आंसर आएगा वो 98। वर्क की यूनिट क्या आएगी 98 और ये भी आएगा जूल में। पर ये क्या लिया दिखा हुआ यहाँ पर देखिए कि गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य। अब गुरुत्व बल को गुरुत्व बल द्वारा जो किया गया कार्य है तो कार्य 98 जूल हो रहा है, लेकिन वो किस दिशा में हो रहा है, तो जो विस्थापन बल की दिशा के विपरीत हो तो कार्य जो होता है वो कैसा हो जाता है, ऋणात्मक। तो यहाँ पर जो होगा ये W की वैल्यू जो 98 आई है पर ये काय की होगी, ये होगी नेगेटिव की। तो ऑप्शन नंबर जो डी है राइट आंसर होगा minus ninety eight joule. Next question की बात करते हैं तो एक कूली जमीन से 20 केजी का सामान उठाता है। अब आगे बोला है और उसे ज़मीन से दो मीटर ऊपर अपने सर पर रखता है, सामान पर उसके द्वारा किए गए काम की गणना करें। एक सिंपल सा सवाल है। तो देखिए फिर से यहाँ पर देखिए W बराबर से एम जी एच फॉर्मूला हो गया हमारा। तो यहाँ पे मास है आपका 20 के जी, जी की वैल्यू है आप, जी की वैल्यू है 10 और यहाँ पर जो आपका एच है वो कितना मीटर लिया है, दो मीटर लिखा गया है। कैलकुलेट करोगे तो 40 गुणा दस यानी कि जो आया आंसर 400 और वो भी जूल में, तो ये वर्क कितना हो जाएगा 400 जूल, ऑप्शन सी ये इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं और क्वेश्चन नंबर 10 जो है, जब कोई वस्तु बल की दिशा में एक मीटर की दूरी पर एक न्यूटन बल द्वारा चलती है तो किए गए कार्य की कार्य की मात्रा कितनी है। तो फिर से वर्क हुआ हमारा एफ डेल एस यानी कि फोर्स कितना है तो वन न्यूटन, विस्थापन है तो विस्थापन है हमारा एक मीटर का, तो जो आएगा आंसर एक गुणा एक, एक और ये आएगा जूल, तो ये हुआ हमारा वन जूल। क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें, दस केजी वजन वाले सूटकेस को उठाकर एक प्लेटफॉर्म पे खड़े यात्री द्वारा किया गया कार्य कितना होगा। सिंपल है। तो देखिए दस केजी वजन वाले, अब अगर बोलेंगे तो यहाँ पे एम जी एच का फॉर्मूला लगा देंगे, लेकिन एक बात बताइए, उठाकर एक प्लेटफॉर्म पे खड़े व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य, तो देखिए उसके द्वारा कितना कार्य किया गया है ना। तो देखिए यहाँ पर जब भी आप देखो कि हमारा बेसिक फंक्शन जो डेफिनेशन है वो डब्ल्यू बराबर से होता है देखिए यहाँ पे वर्क जो होता है W बराबर से होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। अब यहाँ पे देखिए डिस्प्लेसमेंट कुछ नहीं है, ठीक है, जब डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे जीरो है तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, तो वर्क कितना हो जाएगा, तो ये आ जाएगा जीरो जूल, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक वस्तु पर बल लगाने के बावजूद भी किया गया कार्य शून्य होगा यदि उसका विस्थापन जो होगा, ठीक है, वो कैसा होगा, शून्य होगा। अभी हम न्यूमेरिकल किए, अगर विस्थापन वर्क बराबर से एफ डेल एस, अगर विस्थापन शून्य होगा तो यहाँ पे वर्क भी जो हो जाएगा वो पूरा का पूरा टर्म हमारा कितना हो जाएगा, शून्य, तो इसका आंसर हो गया शून्य। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक लड़का 120 न्यूटन भार के बक्से को, ठीक है, एक लड़का जो है 120 न्यूटन भार के बक्से को 2 मीटर की ऊंचाई तक उठाता है और उसके द्वारा किया गया कार्य कितना होगा। फिर से सिंपल सा सवाल है, तो देखिए एम जी एच फॉर्मूला लगा दिए, पर एक वेट, यहाँ पे एक प्रश्न में एक थोड़ा सा मिस्टेक कहें या थोड़ा सा एग्जामिनर आपके दिमाग के साथ खेलने की कोशिश कर रहा है। क्या 120 न्यूटन भार, और भार होता है एम जी, और बेसिकली यही है, तो एम जी कितना हो गया 120 और एच कितना है 2, तो ये कितना हुआ 120 गुणा दो, 240, और ये है क्या वर्क, तो ये आ गया आंसर जूल में, 240 is the right answer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्य करने की क्षमता ऊर्जा कहलाती है। हमने वीडियो के पहले ही बात करी थी शुरुआत में ही कि ऊर्जा और जो कार्य दोनों की यूनिट जो होती है वो होती है सेम, इसलिए हम वर्क और एनर्जी को इक्वलेंट रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करें तो देखिए यहाँ पे निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस में कोई कार्य नहीं किया जाता। कपिल अपने कंधे पर दस के जी भार लेकर खड़ा है, इसी में कोई कार्य नहीं किया जा रहा। आप समझ रहे होंगे, अब भी मैंने हम अभी देखे हैं एफ डेल एस, अगर कोई व्यक्ति खड़ा है तो विस्थापन शून्य हुआ तो वर्क कितना हो जाएगा, वर्क भी शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बल द्वारा किया गया धनात्मक कार्य। देखिए बल द्वारा किया गया कार्य धनात्मक होता है जब, तो बल द्वारा जो भी कार्य धनात्मक होगा कब होगा, जब बल की दिशा में विस्थापन हो। विस्थापन किधर हो, जिधर बल लगाया जा रहा है उधर ही वस्तु अगर विस्थापित हो रही है तो ये कार्य धनात्मक होगा, option number A. Question number सत्रह जो है, यदि किया गया कार्य शून्य है तो बल और विस्थापन के बीच का कोण कितना होगा। तो बल और विस्थापन के बीच में तो देख लेते हैं, एफ एफ यहाँ पे आपका है कॉस थीटा और ये हो गया डेल एस। तो अगर कौन सा कॉस की कौन सी वैल्यू है जिसके लिए जीरो आ जाए, तो कॉस नब्बे जो होगा, नाइन्टी जो होगा वो जीरो होता है। तो अगर मैं यहाँ पे रख दूँ इसको तो एफ और ये नाइन्टी की वैल्यू जीरो और यहाँ पे डेल एस, तो जब भी जीरो का गुणा किसी भी टर्म में होता है तो वो जीरो हो जाता है, वर्क हो जाएगा शून्य। तो option number B right answer होगा, जो एंगल होगा वो नाइन्टी डिग्री होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, 20 न्यूटन का बल किसी वस्तु पर कार्य कर रहा है, ठीक, वस्तु बल की दिशा में 4 मीटर के माध्यम से विस्थापित है, तो किया गया कार्य कितना होगा। फिर से देखिए सिंपल सा सवाल है, वर्क फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स जो होगा आपका वो हो जाएगा, अब फोर्स है 20 न्यूटन का और डिस्प्लेसमेंट है 4, तो आंसर आ जाएगा 80 जूल। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, 80 जूल, तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 90 है, कार्य होता है यदि खाली स्थान है, ठीक है, कार्य होता है यदि खाली स्थान, तो सिंपल अगर ऊर्जा है तो कार्य होगा, नहीं तो नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर लास्ट है इस वीडियो का, देखिए जब विस्थापन प्रयुक्त बल की दिशा के लंबवत हो तो बल द्वारा किया गया कार्य खाली स्थान होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जब विस्थापन प्रयुक्त बल की दिशा के लंबवत हो, अगर ये विस्थापन जो है बल की दिशा के लंबवत हो तो 90 डिग्री का कोण बनेगा, और 90 डिग्री का कोण अगर बन गया है तो यहाँ पे 90 डिग्री कॉस 90 की वैल्यू कितनी आएगी, 0, तो इसका आंसर होगा शून्य, ठीक है। तो किया गया कार्य कितना होगा, शून्य होगा। तो ये थे दोस्तों हमारे 20 मुख्य प्रश्न। इसमें मैंने आपको समझाने की कोशिश की है और सारा ही कुछ मैंने कार्य से रिलेटेड, वर्क से रिलेटेड बता दिया है। तो इसमें न्यूमेरिकल भी हो गए हैं और आपके थ्योरेटिकल क्वेश्चन भी हो गए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें और अगर कोई आपके कमेंट हो तो ज़रूर मुझे सुझाव दीजिएगा। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।